अभी हम लोग N.C.E.R.T का एग्जाम्पल नंबर 5.3 देखने वाले हैं class 12th physics का। इसमें क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ए बी सी डी करके चार क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं ए नंबर पे बात करते हैं, ठीक है। ए नंबर में बोल रहा है क्या कि अगर एक बार मैग्नेट को हम लोग आ, काट दे, कैसे काट दे, तो transverse to its length, transverse to its length कहने का मतलब हो गया कि क्या कहते हैं, एकदम लेंथ के इसके परपेंडिकुलर काट दिया जाए, ठीक है। तो परपेंडिकुलर काट दिया जाए तो फिर क्या होगा, इस तरीके से सेपरेट हो जाएगा, नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ आई कि नहीं, नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ इस तरीके से सेपरेट हो जाएगा। इसका लेंथ अगर यहाँ से यहाँ तक ट्वेल्व था तो अब इसका लेंथ एल और इसका लेंथ एल। इसका मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट पहले एम बराबर कितना, पोल स्ट्रेंथ इंटू ट्वेल्व था, तो अब इसका मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट प्रत्येक का क्या हो जाएगा, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट अब जो है पोल स्ट्रेंथ तो पोल तो वही बच गया, लेकिन लेंथ जो है ट्वेल्व के बजाय क्या हो गया, एल हो गया, तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट इसका हाफ हो जाता है ना। मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट क्या हो गया, हाफ हो गया, हो गया ना। पहले टू एम एल था, अब एम एल है सिर्फ ना, तो अब क्या हो गया, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट इसका हाफ हो गया। अगर इसी में ऐसा काम करते कि क्या कहते हैं, इसको अलोंग द लेंथ अगर काटते हम लोग तो नॉर्थ साउथ ऐसा है, लेंथ काटते तो इसका जो पोल स्ट्रेंथ है इसका ताकत आधा हो जाता है, ठीक है, यानी कि एन एस और ये अगर रहता भी तो एन और एस, मतलब आधा उधर और आधा इधर हो गया, तब पोल स्ट्रेंथ इस बार क्या हो गया है, आधा हो गया। पोल स्ट्रेंथ क्या हो गया है इस बार, आधा हो गया, लेकिन लंबाई तो मेरा ट्वेल्व ही है, ट्वेल्व ही है, लेकिन तो फिर मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट जो होगा वो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट अब भी कितना होगा, पोल स्ट्रेंथ आई इंटू क्या लेंथ, तो कट करके ये भी तो मेरा क्या हो गया, एम एल हो गया ना। तो क्या कहते हैं, पोल स्ट्रेंथ शुरू में कितना था टू एम एल और उसका अभी क्या है एम एल हो गया, तो यानी कि आधा हो गया ना। और एक बात ये भी कह सकते हैं कि जब भी ट्रांसवर्स काटे चाहे लॉन्गिट्यूडनल काटे तो सब में अपना अपना, इसको ऐसे भी काट देंगे तब भी नॉर्थ साउथ इसमें सेपरेट बन जाएगा, इसमें नॉर्थ साउथ सेपरेट बन जाएगा ना। ऐसे भी काटेंगे तब भी इसमें का अपना नॉर्थ साउथ, इसका अपना नॉर्थ साउथ, यानी नॉर्थ साउथ को हम लोग आ, एक दूसरे से अलग कभी नहीं कर सकते। मतलब बार मैग्नेट है तो मतलब नॉर्थ साउथ तो रहेगा ही रहेगा मैग्नेट में, ठीक है। बी नंबर पे बात करते हैं। बी नंबर में क्या कह रहा है क्वेश्चन कि अगर जो है किसी मैग्नेटिक फील्ड में अगर हम लोग कोई मैग्नेटाइज्ड निडल को रख दे, मैग्नेटाइज्ड निडल कहने का मतलब हो गया क्या, क्या कहते हैं, एक ऐसा निडल, मैग्नेटिक निडल, उसको रख दिए अगर, ठीक है, तो इसको रखते हैं तो इस पर टर्क लगता है लेकिन फोर्स नहीं लगता। जबकि बार मैग्नेट के पास में अगर किसी हम लोग सिंपल सा आयरन का नेल को अगर ला करके रखते हैं तो उस पर फोर्स टॉर्क दोनों लगता है। ऐसा क्यों? तो देखा जाए इस पर क्या है कि इस पर जितना मैग्नेटिक फोर्स इधर लगेगा, मैग्नेटिक फोर्स इधर लगेगा, ठीक है, उतना ही मैग्नेटिक फोर्स इधर भी लगेगा, ठीक है।
तो एक उधर और इधर नेट मैग्नेटिक फोर्स क्या हो गया, ज़ीरो। क्या होता है, अगर किसी चीज़ पर आपका उधर में लगने वाला फोर्स और इधर लगने वाला फोर्स अगर बराबर है, मान लो पाँच न्यूटन का फोर्स उधर लग रहा है, पाँच न्यूटन का इधर लग रहा है, तो कैंसिल आउट हो गया, तो नेट फोर्स क्या हो गया, ज़ीरो। हाँ ठीक है, लेकिन जो टॉर्क है तो इस पर इधर फोर्स, इस पर इधर फोर्स, ये चाह रहा है इधर घुमाना, वो फोर्स चाह रहा है इधर घुमाना, ये चाह रहा है क्या इधर घुमाना, तो दोनों मिल करके घुमा देगा, यानी कि टॉर्क लगेगा, बात तो ठीक है। लेकिन जब एक बार मैग्नेट के पास, मान लिया जाए नॉर्थ है साउथ है, इस बार मैग्नेट के पास में अगर हम लोग कोई एक छोटा सा एक आयरन को लेकर के आते हैं, आयरन का नेल या कोई भी चीज़ को लेकर के आते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा कि इसका जितना भी डायपोल सब है, सारा डायपोल एक डायरेक्शन में सज जाता है, ठीक है, एक डायरेक्शन में सज जाता है। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होता है, आपने पढ़ा है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के बारे में, उसका जो डोमेन होता है सारा एक डायरेक्शन में आ जाता है, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग मैग्नेटाइजेशन शो करता है। तो अब इसके सामने में यहाँ नॉर्थ बन जाएगा, यहाँ साउथ बन जाएगा, और ये साउथ नॉर्थ एक दूसरे को क्या कर लेगा, अट्रैक्ट कर लेगा। तो फोर्स तो यहाँ पे लगा। और रही बात टॉर्क की, तो टॉर्क भी लगता है। कैसे लगता है भाई कि अगर मान लिया जाए ऐसे करके आपने रख दिया, ठीक है, तो ऐसे रख दिया, ठीक है, इसका अगर क्या कहते हैं नॉर्थ साउथ एक ही डायरेक्शन में अगर सज गया, इधर भी बहुत हद तक ऐसे करके भी, तो इधर मान लिया जाए नॉर्थ है साउथ है, तो ये इसको इधर खींच लेगा, है कि नहीं, और ये इसको रिपेल करेगा, तो ये नॉर्थ को इधर खींचा और साउथ को इधर धकेला, तो घूम गया ये, तो यानी कि टॉर्क भी महसूस किया, बार मैग्नेट टॉर्क भी महसूस करता है और फोर्स भी महसूस करता है, ठीक है, ऐसे स्थिति। अभी इसके और इसके बीच का दूरी कम है तो यहाँ ज़्यादा ताकतवर फोर्स, यहाँ और यहाँ के बीच की दूरी ज़्यादा है तो कम ताकतवर फोर्स, तो नेट फोर्स जीरो थोड़ी हुआ, इधर का फोर्स इधर का फोर्स बराबर थोड़ी हुआ, या इसके द्वारा यहाँ पे ज़्यादा फोर्स लगेगा लेकिन इसके द्वारा यहाँ पे कम फोर्स लगेगा, क्योंकि यहाँ यहाँ की दूरी ज़्यादा है, यहाँ यहाँ की दूरी कम है। और यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में तो चाहे आप यहाँ रखो यहाँ रखो, नॉर्थ पोल कहीं पर भी हो, हर जगह एक जैसा फोर्स लगता है ना। और यहाँ पर यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड थोड़ी बन रहा है, यहाँ पे तो नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है ना। मैग्नेटिक फील्ड कैसा है, नॉन यूनिफॉर्म है, तो यहाँ का फोर्स यहाँ का फोर्स अलग अलग, तो नेट फोर्स कुछ ना कुछ आ जाता है। अब बात करते हैं सी नंबर पर, ठीक है। सी नंबर में कोई क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि क्या जितना भी मैग्नेटाइजेश मैग्नेटाइजिंग कॉन्फ़िगरेशन होता है ना, मैग्नेटिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, क्या सबके पास नॉर्थ पोल साउथ पोल होता है? तो देखा जाए सबके पास कोई ज़रूरी नहीं कि नॉर्थ पोल साउथ पोल हो। जैसे कि अगर कोई मैग्नेट का काम कर रहा है तो जैसे, और टॉराइड के बारे में क्या आपका कहना है, तो नॉर्थ साउथ बार मैग्नेट है, यहाँ पे नॉर्थ साउथ है, ठीक है, तो यहाँ पे तो चलेगा, ठीक है नॉर्थ साउथ। लेकिन अगर क्या कहते हैं बात करते हैं टोराइड का, जैसे ही एक एग्जांपल दिया गया कि टोराइड की अगर बात करें तो टोराइड के बारे में आपने पढ़ा हुआ है पिछले चैप्टर में। टोराइड एक तरह का क्या होता है, सोलेनॉइड ही तो होता है, टोरॉइड एक तरह का क्या है, सोलेनॉइड है, यानी कि अगर स्प्रिंग है ना इस तरीके से, तो उसी स्प्रिंग को क्या किया है आपने, ऐसे मोड़ दिया है, ठीक है, तो वो क्या बन गया मेरा टोरॉइड। अब इसमें अंदर में यहाँ पर भी मैग्नेटिक फील्ड वही होता है जो सोलेनॉइड में होता है। कितना होता है भाई, बी बराबर म्यू नॉट एन आई होता है। ये number of turn per unit length current, और ये म्यू नॉट है जिसका मान four pi into ten power minus seven होता है। तो इसमें अगर मान लिया जाए, अगर हम लोग क्या कहते हैं मैग्नेटिक फील्ड की बात करें तो मैग्नेटिक फील्ड तो इसमें इस तरीके से चलता है जैसे कि सोलेनॉइड में होता था ना मैग्नेटिक फील्ड ऐसे करके, उसी तरीके से या ऐसे करके, तो उसी तरीके से इसमें भी ऐसे है। अब कहीं से भी स्टार्ट हुआ, अब क्या कहते हैं ये चल रहा है नॉर्थ साउथ, यहाँ से निकला नॉर्थ से साउथ की तरफ जाना चाह रहा है, लेकिन कहाँ पर इसका एंडिंग स्टार्टिंग पॉइंट है और कहाँ पर इसका एंडिंग पॉइंट है ये तो कुछ पता नहीं है। तो स्टार्टिंग और ending point magnetic field lines का स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है और एंडिंग पॉइंट कौन सा है ये पता ही नहीं है। तो हम लोग इसमें कैसे जज करेंगे कि कौन सा भाई नॉर्थ पोल है और साउथ पोल है, क्योंकि नॉर्थ पोल से स्टार्ट होता है और साउथ पोल में जा कर के मिलता है, फिर साउथ से नॉर्थ जाता है, ऐसा कहानी चलता है। तो स्टार्टिंग पॉइंट तो हर जगह क्या रहता है, नॉर्थ, ठीक, तो स्टार्ट नॉर्थ से हो रहा है, लेकिन यहाँ पर कहाँ से स्टार्ट हो रहा है कुछ पता नहीं, क्योंकि सर्कल है तो सर्कल कोई भी सर्कल रहता है तो उसका स्टार्टिंग पॉइंट कौन सा है और एंडिंग पॉइंट कौन सा है ये बताना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे नॉर्थ साउथ नहीं होगा, ठीक है। और इसका नेट मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट जो की बात करें अगर, तो magnetic dipole moment M into two and length की बात करें तो लेंथ मेरा जो होता है ना, ये लेंथ, ये लेंथ होता है एक इंड और दोनों इंड के बीच का दूरी, तो इसमें तो इंड ही नहीं है, तो ये मेरा क्या हो गया ज़ीरो। तो ये जब ज़ीरो हो गया तो क्या बोलते हैं कैपिटल एम बराबर क्या ज़ीरो, तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट ज़ीरो, ये पोल स्ट्रेंथ है। मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट अगर किसी भी मैग्नेटिक कॉन्फ़िगरेशन का ज़ीरो होता है तो उसका नॉर्थ साउथ नहीं होता, ठीक है। और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, आखिरी जो क्वेश्चन है डी नंबर उस पर बात करते हैं, वो थोड़ा सा प्रैक्टिकली करने वाला चीज़ है, लॉजिकली चीज़ है, मज़ेदार है कि अगर मान लिया जाए दो आपको बार मैग्नेट के जैसा चीज़ दे दिया गया है शेप का, आपको पता करना है क्या दोनों मैग्नेटाइ क्या दोनों मैग्नेटाइज्ड है या दोनों में से कोई एक मैग्नेटाइज्ड है, एक आयरन बार है, कैसे आप पता करोगे, यही सब चीज़ देखते हैं। डी नंबर, डी नंबर में क्या बोल रहा है कि आयरन बार दिया हुआ है, आयरन का जो बार्स है दो वो दिया हुआ है, ठीक है। दोनों में से क्या है कि गारंटीड कोई एक जो है ऐसा, ए और बी में से कोई एक जो है वो मैग्नेटाइज्ड है, यानी कि उसमें मैग्नेट वाला गुण है, ठीक है, और दूसरे में नहीं। तो आप इस चीज़ को कैसे पता करोगे, कैसे आप बताओगे, साबित करोगे कि हाँ दोनों में से कोई एक ही मैग्नेटाइज्ड है, दोनों मैग्नेटाइज्ड नहीं है, और अगर है तो मैग्नेटाइज्ड कौन सा है, मैग्नेटाइज्ड यानी कि मैग्नेट है कौन सा। दोनों आयरन देखने में एक जैसा लग रहा है, ठीक है, एक में मैग्नेट वाला गुण है और एक प्लेन, प्लेन आयरन है, कैसे पता करोगे? तो देखो जरा सा क्या करेंगे, सबसे पहले क्या बोलते हैं, मान लिया जाए ये वाला, ये जो बी है ना, इस बी को हमने यहाँ बोर्ड से निकाला, ये है हमारे हाथ में, ये बी हो गया और यहाँ ए ऐसे ही रखा हुआ है। तो ये बी को हम क्या किए, अब हमारे हाथ में आ गया है, ये बी यहाँ से हमारे कौन आ गया, ये है बी, ठीक है। अच्छा, अब इस बी को क्या करेंगे, वो है ए और ये है बी, अब पता करते हैं। देखो जरा सा, सबसे पहले क्या करते हैं, इसका जो दोनों एंड है तो डेफिनेटली कोई एक नॉर्थ और एक साउथ होगा। अगर ये मैग्नेट होता है तो एक नॉर्थ एक साउथ, या ये साउथ ये नॉर्थ, इस तरीके से होगा कुछ ना कुछ। एक काम करते हैं, इसका इस एंड के पास इस बार मैग्नेट का बी का ये एंड लेके आते हैं। जैसे लेके आएंगे हो सकता है कि ये इसमें चिपक जाए, हो सकता है कि या इसको क्या रिपल्सन करे, ठीक है। अगर मान लिया जाए ये वाला एंड इस वाले एंड के साथ चिपक जाता है, ठीक है, तो चलो ठीक है, ऐसा एज्यूम कर सकते हैं कि यहाँ पे साउथ यहाँ पे नॉर्थ है, या फिर ये एज्यूम कर सकते हैं यहाँ अगर साउथ है या कोई भी एक पोल है, साउथ या नॉर्थ कोई सा भी पोल है, और ये एक क्या है, आ, आ, लोहा है, बस सिंपल। तो अगर ये प्लेन लोहा भी है और ये अगर मैग्नेट है तो यहाँ पे चाहे इसका नॉर्थ हो या साउथ, ये तो चिपकेगा ही। देख रहे हैं क्या कि ये चिपक गया, ठीक है। एक काम करते हैं, ये वाला इंड के साथ ये वाला चीज़ क्या हो गया, चिपक गया, ठीक है, चिपक गया। अब एक काम करते हैं, ऐसे पलट करके लेके आते हैं। जब इसको लेकर के आए तो क्या देख रहे हैं क्या कि ये वाला पोर्शन इस वाले पोर्शन के साथ भी चिपक सकता है या तो क्या रिपल्सन हो सकता है, ठीक है। तो अगर इस वाले के साथ भी चिपक गया, मतलब जब इस वाले एंड के पास कोई एक एंड के पास ये वाला एंड लाएं तो ये भी चिपक गया, ये वाला एंड लेकर के आए तो ये भी चिपक गया। इसका मतलब, इसका मतलब ये हुआ कि दोनों में से कोई एक बार ऐसा है जिसमें मैग्नेट वाला गुण नहीं है, ठीक है। अच्छा, जैसे अगर मान लिया जाए ये मैग्नेट होता, ठीक है, अगर ये मैग्नेट होता तो मैग्नेट होता तो क्या होता, मैग्नेट है और ये क्या है, लोहा है, सिंपल, तो ये इसमें भी चिपकेगा, इधर से लाएंगे तब भी चिपकेगा। ये मैग्नेट है और ये क्या है, प्लेन लोहा है, तो ये इसमें भी चिपकेगा और ये इसमें भी चिपकेगा, दोनों तरफ से चिपकेगा। लेकिन अगर मान लिया जाए ये भी मैग्नेट होता, ये मैग्नेट भी होता और ये भी मैग्नेट होता तो क्या होता, तो एक एंड मान लिया जाए कोई सा भी है, एक ऐसा रेंडमली मान लिया जाए ये साउथ है, ये क्या है, नॉर्थ है, कोई सा भी एक एंड तो होता, कोई सा भी एक एंड होता। तो एक बार अगर मान लिया जाए ये भी है और ये भी क्या है, मेरा मैग्नेट ही है, ये मेरा क्या है, नॉर्थ है, ये क्या है, साउथ, कुछ ना कुछ तो होगा ही ना अचानक, ये नॉर्थ अगर ये साउथ, तो क्या होगा कि अगर यार मान लीजिए ये अगर मैग्नेट है और ये भी अगर मैग्नेट है, तो इसको जब पास लाएंगे, अगर एक तरफ से ये चिपक गया तो दूसरे तरफ से क्या होना चाहिए, रिपल्सन होना चाहिए ना। अगर क्या बोलते हैं ये दोनों मैग्नेट है तो इसके पास अगर इसको लेके आए तो ये और ये दोनों के पास अपोजिट पोल है ना, ये साउथ है तो ये क्या है, नॉर्थ है। लेकिन जब इस वाले एंड को लेकर के आएंगे तो ये साउथ है तो यहाँ पे तो पलट, ये इसको जब चूंकि ये नॉर्थ है तो ये साउथ होगा ना, तो ये साउथ है तो यहाँ पे सामने में ये क्या रिपल्सन देना चाहिए। एक एंड में अगर अट्रैक्शन हो रहा था दूसरे एंड में रिपल्सन, पलट देने के बाद रिपल्सन होगा, मतलब दोनों मैग्नेट है। लेकिन अगर इधर से भी अट्रैक्शन और इधर से भी अट्रैक्शन, मतलब एक मैग्नेट है दूसरा क्या है, न्यूट्रल है।
अगर मान लिया जाए दूसरा न्यूट्रल है, दोनों मैग्नेट है, तब तो खैर कोई बात ही नहीं। अगर दोनों में से कोई एक ही मैग्नेट है, दूसरा मैग्नेट नहीं है, तो हमको पता करना है कि दोनों में से आखिर मैग्नेट है कौन सा, ठीक है। तो दोनों में आखिर मैग्नेट है कौन सा, तो ये अगर पता करना है तो इस मान लिया जाए ए को यहाँ पे रख दिए, ये मैग्नेट है या ये मैग्नेट है पता नहीं। अगर मान लिया जाए ये लोहा भी होता और ये मैग्नेट होता तो इस मैग्नेट को इस लोहा के पास लाते तब भी चिपकता, इधर से भी इस मैग्नेट को इस लोहा के पास लाते तब भी चिपकता। तो हम लोग देखा जाए पता कैसे करेंगे, इसमें क्या करते हैं कि इस वाले ऑब्जेक्ट के पास इसको, इसका एक एंड को लेकर के जाते हैं, ठीक है। तो इसको जैसे ही यहाँ पर लाएंगे तो यहाँ पे लाएं तो देख रहे हैं क्या, ये इसके साथ चिपका, दो सिचुएशन हो सकता है। देखा जाए यहाँ पे चिपका, ठीक है, चिपक गया, ठीक। फिर इस वाले चीज़ को जब हम यहाँ पे लेकर के आ गए तो यहाँ पे देख रहे हैं थोड़ा कम ताकत से चिपक रहा है, ये चीज़ इसमें थोड़ा कम ताकत से चिपक रहा है। जब यहाँ पे लेके जा रहे हैं तो ये वाला चीज़ और ये वाला चीज़ के बीच अट्रैक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा ताकत से हो रहा है। तो यानी कि अगर इंड पे, इसके इंड पर और इसके इंड पर अट्रैक्शन अगर ज़्यादा ताकत से होगा और बीच में कम ताकत से अट्रैक्शन हो रहा है, इसका मतलब पोल है यहाँ और यहाँ, तब ये मेरा क्या है, मैग्नेट है, ऐसा सोच सकते हैं। लेकिन अगर ऐसा हो गया, लेकिन अगर ऐसा हो गया कि क्या कहते हैं, मान लिया जाए कि ये मैग्नेट है पक्का, ठीक। अच्छा, अगर मान लिया जाए ऐसा हो जाए कि इस वाली चीज़ को, मटेरियल को जब यहाँ रखे, यहाँ पे सटाते हैं तो जितना ताकत से चिपक रहा है, यहाँ पर भी उतनी ताकत से, यहाँ पर भी उतनी ताकत से, यहाँ पर भी उतनी ताकत से, यहाँ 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 हर जगह एक ही ताकत से चिपक रहा है, इसका मतलब ये एक प्लेन लोहा है और यहाँ पर है नॉर्थ पोल या साउथ पोल, कोई सा एक पोल होगा, यहाँ पर मैग्नेट का पोल होगा, यानी ये मैग्नेट होगा, ये पोल होगा, तब ना यहाँ पर जितना ताकत से चिपका, यहाँ भी उतनी ताकत से, यहाँ भी उतनी ताकत से, यहाँ भी उतनी ताकत से। क्या समझ रहे हो बात? कुछ समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाय।